नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है Ours Education के यूट्यूब चैनल पे। तो आज से कंटिन्यू करते हैं हमारी पेपर की सीरीज। जैसे कि आपको पता है पीछे जो आपके पेपर हुए थे उनको हमने कंटिन्यू यहाँ पे सोल्व किया था और एग्जाम से पहले काफ़ी सारे क्वेश्चन किए थे और वहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को भी मिले थे। तो इसीलिए इस सीरीज को यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं और अब पीछे के जो पेपर बचे हैं वो यहाँ पे कवर करेंगे और उसके साथ जो भी कांस्टेबल के जो पेपर हुए थे चौबीस सेट जो थे वो सारे के सारे एक एक करके यहाँ पे जो है उनको सोल्व करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं और आज की क्लास का पहला क्वेश्चन आपके सामने, the highest peak of प्रायद्वीपीय पठार की पेनिनसुलर प्लेटिया जो है इसकी आपकी हाईएस्ट पीक जो है कौन सी, तो अन्नाई पीक हम कह सकते हैं, अन्नाई मुडी हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर है। हाइट अगर पूछ ले कितनी, तो दो छह नौ पांच मीटर जो इसकी हाइट है ये तो होगी मीटर में। अगर आपसे ये पूछ ले फीट में कितनी है तो आठ आठ चार दो फीट जो इसकी हाइट जो है वो हो जाएगी। अगर एग्जाम में पूछ ले ध्यान रखना अन्नाई पीक या हम कह सकते हैं अन्नाई मुडी जो है ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर कहाँ पे पड़ता है, तो ये केरला साइड पड़ता है, केरला जिसको मसालों का बगीचा भी जिसको बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट दी गई आकृति में दर्पण प्रतिबिंब जो आपको बताना है इसके जैसा सेम जो है कौन सा बन जाएगा, तो इसके अकॉर्डिंग आप देखोगे तो राइट आंसर जो बनेगा ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो बन जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न में दिए गए वर्ण अक्षरों को जो आपको इसके ऊपर आधारित है और आपको ये बताना है यदि आपके सामने अल्फाबेट दी हुई, यदि दिए गए अक्षरों में बी से आरंभ होने वाला प्रत्येक दूसरा वर्ण जो है यहाँ पे हटा लिया जाए तो दाएं छोर से दसवां वर्ण जो है वो क्या होगा। तो इसमें आप देखोगे बी से स्टार्ट करना है तो बी से हमने स्टार्ट किया, उसके बाद उससे प्रत्येक दूसरा वर्ण हटा दिया तो हमने इसको हटा दिया, उसके बाद दूसरा इसको हटा दिया, ये हटा दिया हमने, और ये हट गया, ये हट गया। इस तरह से आपको जो है प्रत्येक दूसरा वर्ड जो है वो यहाँ पे हटाते हुए चलना है। तो ये सारे के सारे हम यहाँ पे इनको जो है हटाते हुए चलेंगे। तो ये हमने हटा दिया। अब इसने क्या बोला, दाएं से दाएं छोर से यानी लास्ट से इसने पूछा दसवां वर्ण जो कौन सा होगा, तो दसवें के अकॉर्डिंग आप देखोगे एक, उसके बाद दो, उसके बाद तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और दस, कौन सा दसवां बनेगा जी यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। चीन में नए जो है आर्थिक सुधार जो है वो आपके कब लागू हुए, तो रिफॉर्म जो आपके हुए थे चाइना में वो आपके कब, तो 1978 में हुए थे। ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर है 1978। अब ये आर्थिक सुधार जो हुए थे इनको और क्या बोला जाता है, इनको आपका एग्रीकल्चर रिफॉर्म भी इनको बोला जाता है, एग्रीकल्चर रिफॉर्म भी इनको जो है वो बोला जाता है। इसके बाद नेक्स्ट एक पासे में आपके चार जो है फलक दिए गए हैं और ये बताना है नीले के विपरीत यहाँ पे जो कौन सा है। तो इस तरह का जब भी क्वेश्चन आए मैंने आपको बताया था कोई भी दो डाइस, कोई भी दो यहाँ पे फिगर जो है वो उठाने हैं जिनमें सिर्फ एक चीज कॉमन हो। अब इसमें आप देखोगे पीला, हरा और लाल है, तो इसमें हरा, नीला और लाल है, तो इसमें आपका कौन सा, तो एक तो हरा और लाल दोनों कॉमन हो गए। इसमें हम उठाते हैं लास्ट वाला जो ऑप्शन है क्योंकि इसमें लाल ही जो है वो एक कॉमन है, लाल पीला और हाँ नहीं इसमें पीला हो गया।
इसके अलावा देखिए लाल, नीला और आपका वायलेट, तो इसके अकॉर्डिंग देखोगे नीला हरा, तो बिल्कुल आप ऑप्शन ये उठाओ और ये उठाओ, ये दो ऑप्शन आप उठाओगे तो इसके अकॉर्डिंग बनेगा। अब लाल को यहाँ पे रोटेट करो इस साइड या किसी भी साइड, तो आपका कौन सा, तो लाल हरा और पीला, और सेम इसमें करोगे लाल वायलेट और नीला। इसने किसके अपोजिट पूछा है, तो नीले के अपोजिट पूछा है, तो नीले के अपोजिट कौन सा बन जाएगा यहाँ पे, पीला, जो कि राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। इसके बाद भारतीय राष्ट्रपति पर संसद के द्वारा किस अनुच्छेद के तहत जो महाभियोग चलाया जाता है? महाभियोग राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया जो हमारी कहलाती है वो आपकी महाभियोग कहलाती है। और किस देश से हमने इसको अडेप्ट किया था, तो यूएसए से जो है हमने इनको लिया था, यूएसए से लिया गया है आपकी महाभियोग की जो प्रक्रिया है। किस आर्टिकल के तहत आती है, तो आर्टिकल इकसठ में आपका बताया गया है कि राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया जो है वो महाभियोग है, तो किस तरह से इनको जो है हटाया जा सकता है। आर्टिकल इकसठ ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर है। राष्ट्रपति की बात करें, अब इनके बारे में और आर्टिकल देखिए। राष्ट्रपति क्या है आपका देश का प्रथम नागरिक, अगर पूछ ले देश का प्रथम नागरिक तो वो कौन हो जाएगा, तो वो भी राष्ट्रपति हो जाएगा देश का प्रथम नागरिक। अब इनके बारे में वर्णन किसमें है, तो आर्टिकल बावन में ये बोला गया है कि भारत में एक राष्ट्रपति होगा, यानी कि डायरेक्ट ये पूछ ले कि राष्ट्रपति का आर्टिकल कौन सा है, तब आर्टिकल बावन है, तो ध्यान रखना है। उसके अलावा आर्टिकल चौवन यहाँ पे जो दे रखा है इसके अंदर क्या है, निर्वाचन मंडल के बारे में जो है बताया गया। निर्वाचन मंडल के बारे में जो आपका बताया गया। निर्वाचन मंडल का मतलब यहाँ पे क्या है कि राष्ट्रपति का जो चुनाव होगा, अब उस चुनाव के अंदर जो है भाग कौन कौन लेगा, चुनाव के अंदर भाग कौन कौन लेगा, यानी कि जो लोकसभा के सदस्य जो है वो लेंगे। लेकिन एक चीज इसमें क्या है, जो चुनाव के अंदर जो राष्ट्रपति ने जो मनोनीत किए थे जो सदस्य है वो जो है इसके चुनाव में भाग नहीं लेते। मनोनीत का मतलब कि इसने डायरेक्ट उनको चुना है राष्ट्रपति ने, और कितने चुने जाते हैं बताना राज्यसभा में और लोकसभा में। राज्यसभा में और लोकसभा में जो है यहाँ पे कितने सदस्य जो मनोनीत करता है राष्ट्रपति, ये क्वेश्चन आपके लिए है। तो जो मनोनीत सदस्य है वो इसके चुनाव में भाग नहीं लेते, और बाकी आपके जो है विधानसभा के और लोकसभा के सदस्य जो है आपके जो राज्यसभा में निर्वाचित सदस्य जो है वो भाग लेते हैं इसके चुनाव में। तो इसी निर्वाचन मंडल का जो है जिक्र है आपका किसमें, आर्टिकल 54 में। तो आर्टिकल 54 हो गया, आर्टिकल बावन हमने पढ़ लिया, इकसठ महाभियोग 55। देखिए आर्टिकल पचपन जो है, आर्टिकल पचपन के अंदर क्या वर्णन है, तो आर्टिकल पचपन के अंदर ये दिया गया कि जो राष्ट्रपति का चुनाव जो है, पहले में चुनाव मंडल हो गया कौन कौन भाग लेंगे, लेकिन जो चुनाव जो है उसकी पद्धति जो है वो कौन सी हो जाएगी, तो पद्धति आपकी कौन सी है, तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व एकल संक्रमणीय मत पद्धति जो है ये जो कह सकते हैं इसका प्रोसेस जो है वो किसके अकॉर्डिंग होता है, तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व एकल संक्रमणीय मत पद्धति जो है इस पद्धति के द्वारा जो है राष्ट्रपति को चुना जाता है, और ये आर्टिकल पचपन में इसका दिया गया है। तो I think ये चारों के चारों हमारे यहाँ से क्लियर हो गए किसके अंतर्गत था। अभी प्रेजेंट टाइम में हमारे कौन है, तो रामनाथ कोविंद जो है, रामनाथ कोविंद जो है अभी प्रेजेंट टाइम में भारत के राष्ट्रपति रहेंगे। कौन से नंबर के, चौदहवें नंबर के जो है वो रहेंगे। आपके लिए क्वेश्चन पूछा गया था वो कमेंट करके यहाँ पे बता देना। इसके बाद नेक्स्ट, और बाकी अगर पीछे की क्लास आपने नहीं देखी तो वो जाकर जरूर देखें, पीछे के पेपर भी हमने इसी तरह से सोल्व किए हैं, तो वहां से जाकर आप अपने नोट्स बना सकते हैं और यहाँ से आपको जो है क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे आने वाले एग्जाम्स में।
उसके बाद लो डोमेन नेम मेटा टैग जो है मिरिंग और फ्रेमिंग लिंकिंग आदि, ये जो है आपका किससे संबंधित है? तो ये ट्रेडमार्क से संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद रीजनिंग का क्वेश्चन आपके सामने है। दो आठ दोस्त है एम एन और ये दिए गए हैं, एक वृत्ताकार टेबल पे बैठे हैं। उसके बाद जिसमें बी जो है पी के दाएँ और दूसरा है, तो यानी कि आठ दोस्त है, हम यहाँ पे बना लेते हैं इसको। आठ पर्सन हमने यहाँ पे बिठा लिए, दो तीन चार पाँच छह सात और आठ, आठ बिठा लिए। इसके बाद इसने कहा है कि बी जो है वो पी के बाएँ से दूसरा है, तो बी हमने यहाँ पे बना लिया पी के बाएँ, तो पी के बाएँ आपका कौन सा, तो यहाँ पे हो जाएगा, तो पी के बाएँ ये दूसरा हो गया यहाँ पे। उसके बाद नेक्स्ट इसने जो दे रखा है कि पी के बाएँ दूसरा जो एच और टी के बीच में है, तो आपका कौन सा बी पी के बाएँ और दूसरा है जो कि आपका एच और टी के बीच में है, तो ये किसके बीच में है आपका एच और टी के बीच में, यानी कि पी जो है वो किसके, तो आपके एच और टी के बीच में, तो हमने इसको यहाँ पे बना लिया एच और टी। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, वाई जो है आपके पी के सामने नहीं है, तो वाई आपका जो है इस पॉइंट पे आपका वाई नहीं होगा, बाकी वाई यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी हो सकता है और आपका यहाँ पे भी हो सकता है, ये इसने दे रखा है। उसके बाद जो आपका के बी के बाएँ और तीसरा है, तो बी के बाएँ और तीसरा आप देखोगे एक दो और तीसरा, यानी कि ये वाला पॉइंट हमारा कट गया, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका के जो है वो दिया गया है। इसके बाद के तीसरा है और एन टी और के के बीच में है, तो टी और के के बीच में यहाँ पे आपका कौन सा, तो यहाँ पे आपका एन आ जाएगा, इसने बोल दिया। उसके बाद वाई आपका यहाँ पे आ जाएगा और बचा कौन सा, तो बचा आपका यहाँ पे एम, तो एम यहाँ पे आ गया। अब इसने क्वेश्चन में क्या पूछा है, एम और एन के बीच में कौन सा बैठा है, तो एम और एन के बीच में यहाँ पे कौन सा के बैठा है, ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो right answer. Find the odd one out, odd one आपको इसके अंदर छांटना है, ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो यहाँ पे राइट आंसर। एक संख्या 21 से उतनी ही बड़ी है जितनी आपकी इकहत्तर से कम है, तो अब आप देखो इकहत्तर और इक्कीस, यानी कि इन दोनों के बिल्कुल सेंटर का ये जो है एक नंबर आने वाला है, तो इसको आप माइनस कर लो, कितना बनेगा जीरो और यहाँ पे कितना पचास, तो पचास आ गया। पचास जो है इन दोनों के बीच का डिफरेंस है, इसको दो से भाग कर लो, कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे आपका बनेगा पच्चीस यहाँ पे, यानी कि या तो इकहत्तर में पच्चीस माइनस कर दो या इक्कीस में पच्चीस जोड़ दो, आपका राइट आंसर जो है वो आने वाला है फोर्टी सिक्स यहाँ पे। ऑप्शन नंबर सी जो इस क्वेश्चन का यहाँ पे वो राइट आंसर। उसके बाद सत्यार्थ प्रकाश जो है इसके आपके लेखक कौन है, तो सत्यार्थ प्रकाश जो है इसके लेखक कौन, तो दयानंद सरस्वती जो है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर, दयानंद सरस्वती। कब जो है, तो 1875 में किस भाषा में, हिंदी भाषा में जो है इसका जो है आपके लेखन का कार्य किया था दयानंद सरस्वती, सत्यार्थ प्रकाश। यहाँ पे दयानंद सरस्वती जो है ये वही है जिन्होंने आर्य समाज की जो है स्थापना की थी, और इनका जो है एक जो स्लोगन हम कह सकते हैं कौन सा, वेदों की ओर लोटो। ये एग्जाम में कई बार पूछा गया, वेदों की ओर लोटो जो है ये किसका स्लोगन है, तो ये दयानंद सरस्वती का जो है आपका एक स्लोगन जो है आपका वाक्य हो जाएगा, वेदों की ओर लौटो, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसके अलावा कौन, तो स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद जो है इन्हीं की याद में, क्योंकि इनका जन्म कब, 12 जनवरी जो है इनको जन्म दिवस है, और इसी 12 जनवरी को आपका कौन सा, तो नेशनल यूथ डे के नाम पे मनाया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है स्वामी विवेकानंद जो है इनका जन्म दिवस, तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी स्वामी स्वामी विवेकानंद जो है इनका बचपन का नाम, यानी कि इनका ओरिजिनल नाम पूछ ले तो कौन सा, तो नरेंद्र नाथ दत्त, नरेंद्र नाथ दत्त जो है इनका ओरिजिनल नेम जो है वो हो जाएगा, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान रखना। एनी बेसेंट यहाँ पे जो दे रखी है, तो एनी बेसेंट जिनका जो है आपका 1916 में जिन्होंने होम रूल लीग जो है, लोकमान्य तिलक जो है उनके साथ मिलकर होम रूल लीग की स्थापना करने का काम किया था 1916 में एनी बेसेंट ने यहाँ पे, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। Right answer option number B, Raja Ram Mohan Roy जो है इन्होंने क्या कार्य किया था, कमेंट करके यहाँ पे बता देना। सात आदमी जो है एक काम को बारह दिनों में पूरा करते हैं, आठ दिनों में कार्य को दोगुना कार्य पूरा करने के लिए कितने अतिरिक्त पुरुषों की जो है आवश्यकता होगी। अब देखिए सात आदमी है, सात आदमी ने कितना बारह दिन काम किया, इज इक्वल टू इन्होंने कितना तो एक काम किया है और आठ दिनों में दोगुना काम, आठ दिनों में पुरुष कितने चाहिए, एक्स दोगुना काम यहाँ पे चाहिए, दो चौके आठ, चार तीन बारह, कितना? एक्स इज इक्वल टू इक्कीस, यानी कि इक्कीस व्यक्ति जो है वो यहाँ पे टोटल चाहिए जो इस दोगुने काम को आठ दिन में पूरा कर देंगे। टोटल पुरुष कितने, इक्कीस यहाँ पे आ चुके हैं। इसने क्या बोला, कितने अतिरिक्त, कितने मोर जो है यहाँ पे जो पर्सन जो है वो रिक्वायर है। तो पहले कितने थे, पहले आपके सात थे, तो इक्कीस में से सात माइनस कर देंगे, कितना आ जाएगा? चौदह यहाँ पे, जो कि राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। चौदह और पर्सन की यहाँ पे जरूरत है। अगर यहाँ पे ये पूछ लेता कि कुल कितने व्यक्ति इसको करेंगे तब तो इक्कीस आता, लेकिन इसने पूछा है पहले आपके सात तो थे ही थे, कितने और इसमें ऐड करने हैं, तब चौदह जो है इसका राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। यदि आप अंग्रेजी वर्णमाला के अंत से 21 अक्षर की गिनती करते हैं, अगर आप अंत से 21 अक्षर की गिनती करते हैं यानी कि आप कौन से नंबर पे पहुंच गए, तो 27 में से 21 माइनस कर दो, 6 पे 6 का मतलब है आप एफ एफ पे जो है आप पहुंच चुके हैं छठे नंबर पे। उसके बाद और शुरू से 20 की गिनती करते हैं, शुरू से आप 20 की गिनती करोगे यानी कि आप पहुंच गए कहां पे, टी पे। इसके बाद इसने क्या बोल रखा है, इस प्रकार आपके ठीक बीच में कौन आता है, देखिए 6 और कितना 20, 6 और 20 यानी कि बिल्कुल आपका कितना डिफरेंस है इसके बीच में 14 का, दो से भाग करो कितना सात, यानी कि या तो 6 में ऐड कर दो सात या 20 में माइनस कर दो सात, राइट आंसर क्या आएगा 13 यहाँ पे, और 13 पे कौन सा बनेगा यहाँ पे अपना एम बनेगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर है। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। इसके बाद बाकी मैथ और रीजनिंग के हम अलग से भी क्वेश्चन करेंगे, अभी स्टार्ट करते हैं डेली शाम को एक मैथ और रीजनिंग का एक छोटा सा सेशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। बाकी और किसी भी सब्जेक्ट के बारे में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट करना, आज से आपकी रेगुलर क्लासेज जो है वो हो जाएगी। आपके सामने दिया गया है एक्स प्लस में दो का स्क्वायर एक्स माइनस दो और एक्स स्क्वायर माइनस चार एक्स माइनस बारह का एलसीएम जो हमें बताना है कि एलसीएम इसका क्या हो जाएगा। तो देखिए इसका फैक्टर बना लो, क्या बनेगा, x plus दो बनेगा और उसके बाद क्या है, x plus में दो बनेगा दोबारा से इसका, और x minus में दो। अब जो ये वाला है इसके हम जब यहाँ पे फैक्टर करेंगे तो इसका बनेगा आपका x minus में छः और x plus में दो। फैक्टर बना लो कितना, छः दूनी बारह, तो x square minus में छः x plus में दो x minus में बारह। जब हम इसको तोड़ेंगे तो आपका सेम यही बनेगा। अब इसमें क्या है, x plus दो जो है इसके आपकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी है, तो इसका स्केयर है तो x plus में दो का यहाँ पे स्केयर हो जाएगा। एलसीएम की बात पूछी गई है तो इसीलिए आपका ये, अगर एचसीएफ पूछता तो एचसीएफ आपका डायरेक्ट यहाँ पे x plus दो हो जाता, लेकिन एलसीएम पूछा गया तो x plus दो हो गया। उसके बाद x minus दो दोनों में एक है तो x minus में दो हो जाएगा, उसके बाद x minus में छः बचा, तो ये जो है आपका इसका एलसीएम हो जाएगा जो कि x plus में दो x minus में छः। ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर बनेगा, एलसीएम आपके सामने। श्रृंखला को आपको पूरा करना है और आपको बताना है। देखिए 19 और उसके बाद कितना यहाँ पे 19 और 4 यहाँ पे तेईस हो गया, तेईस और कितना यहाँ पे तीन, फिर चार, फिर तीन, फिर आपका चार, यानी कि सैंतीस जो है राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे दिया गया। इसके बाद नेक्स्ट आपके सामने की आयुष्मान भारत योजना के बारे में निम्न कथनों पर आपको विचार करना है। आयुष्मान भारत योजना कब इसकी शुरुआत की गई, तो आपकी 14 अप्रैल 2018, 14 अप्रैल 2018 को शुरुआत की गई। 14 अप्रैल यानी कि भीमराव अंबेडकर जयंती जो है उसी के दिन कहां से शुरू किया गया, तो रांची झारखंड से जो है इसकी शुरुआत की गई। रांची झारखंड से किस लिए, तो बीपीएल कार्ड धारक जो है उनको यहाँ पे स्वास्थ्य बीमा जो है वो देना, यानी कि उनको यहाँ पे जो यहाँ पे दे रखा है। योजना प्रत्येक वर्ष जो है परिवार के पांच लाख का जो है यहाँ पे कवर जो है वो देगी, तो इसका आपका जो है ये है आपका आयुष्मान भारत योजना। दूसरा आयुष्मान भारत योजना को प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना भी जो है इसको बोला जाता है, पीएमजेएवाई, ये भी ध्यान रखना, कई बार इनकी भी फुल फॉर्म यहाँ पे पूछ ली जाती है। तो इसके जो है आर्थिक कमजोर सहायता के लिए जो है उनको स्वास्थ्य के लिए देखभाल करना, तो बिल्कुल राइट आंसर आपका बनेगा। दोनों के दोनों कथन जो है वो यहाँ पे सही है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका बन जाएगा। उसके बाद डब्ल्यू टी बी यहाँ पे दे रखा है और उसके बाद यू क्यू डी, और इसमें आपका क्या बनेगा, देखिए डब्ल्यू आपका कितने पे, तो आपका तेईस पे है, उसके बाद टी डब्ल्यू टी तेईस पे आपका टी बीस पे, बी आपका दो पे दिया। अब देखिए यहाँ पे कितना, तो यहाँ पे सबसे पहले दो का डिफरेंस है, पहले आप लास्ट वाले में देखो दो का, उसके बाद कितने का, तो आपका ये चार पे हो गया, उसके बाद ये सात पे, ये आपका ग्यारह पे, उसके बाद तीन का, उसके बाद चार का, उसके बाद पांच का, यानी कि लास्ट में कितना आपका सोलह जो है वो नंबर पड़ेगा, और सोलह पे आपका क्या आ जाएगा, तो सोलह पे आपका पी बनेगा। पी के अकॉर्डिंग आप देखोगे या तो ये बनेगा या आपका ये बनेगा। अब बीच वाला ऑप्शन उठा लो या बीच वाला उठा लो, बीच वाले में हमारा आसान से हो जाएगा। उसके बाद हमारा कितना, तो टी आपका कितने पे, तो टी आपका बीस पे यहाँ पे दे रखा है। उसके बाद क्यू आपका कितने पे, तो सत्रह पे, एम तेरह पे, एच आपका आठ पे, यानी कि पहले तीन माइनस किए, फिर आपके कितने यहाँ पे चार कर दिए, उसके बाद कितने पांच कर दिए, अब छह माइनस करोगे तो कितना आपका दो बनेगा, जो कि ओ बी पी जो है राइट आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। Next, movement of water by the diffusion is called osmosis हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। एक समांतर चतुर्भुज की को उसकी भुजाओं के समांतर एम रेखाओं के दो समूहों में काटा जाता है, इस प्रकार बनने वाले समांतर चतुर्भुजों की संख्या जो है कौन सी हो जाएगी, तो इसका राइट आंसर आपका जो है बनेगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन, निम्न में से किसमें जो है ऋण की शर्तें जो आपकी शामिल है तो किसमें आपकी इंटरेस्ट रेट ब्याज दर में भी हो जाएगा, उसके बाद ऑप्शन सेकंड भी, ऑप्शन थर्ड भी, उपरोक्त सभी जो है राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। अब ये इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन है, हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में यहाँ से भी आपके डायरेक्ट क्वेश्चन बन जाए। मौद्रिक नीति जो है समिति के पदेन अध्यक्ष जो कौन है, the ex officio chairman जो है ऑफ के पदेन अध्यक्ष कौन होता है, तो इसके अध्यक्ष कौन, तो इसके आरबीआई का गवर्नर जो है वो होते हैं ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। आरबीआई के गवर्नर के बारे में आपके इतने सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं अभी, जैसे आरबीआई के अभी गवर्नर तो आपके हो गए जो मौद्रिक नीति समिति के पदेन अध्यक्ष। अभी प्रेजेंट टाइम में कौन है, तो 25वें नंबर के हैं, कौन है, शक्तिकांत दास है। शक्तिकांत दास जो है अभी प्रेजेंट टाइम में 25वें नंबर के हैं। और इसके साथ ही फर्स्ट भी पूछा गया था कि पहले आपके गवर्नर जो कौन हो जाएंगे, तो ओसबोर्न स्मिथ जो है, ओसबोर्न स्मिथ जो है वो एग्जाम में, अभी के एग्जाम में आपके इन कांस्टेबल के एग्जाम में भी पूछा गया था, पहले ओसबोर्न स्मिथ और पहले जो अभी प्रेजेंट टाइम में कौन 25वें शक्तिकांत दास है। और चलो आप यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर करना, पहले भारतीय, पहले भारतीय जो है वो आपके गवर्नर कौन थे, तो ये कमेंट करके बताना, क्योंकि जो पहले, क्योंकि आपको पता है 1 अप्रैल 1935 में जो आपकी स्थापना हुई थी उस समय ब्रिटिश शासन चलता था, तो उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पहले भारतीय गवर्नर या जो भी आपके बने थे उसके बारे में यहाँ पे कमेंट करके बता देना। इसके बाद एक विशेष अवस्था में भूमि भूमिकाओं जुड़ी भूमिकाओं की जो है एक सारणी है, तो इसका आपका जो है राइट आंसर कौन सा, तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा यहाँ पे, रोल सेट, भूमिका सेट। पारासेल का विद्युत अपघट्य जो है डैश का मिश्रण है, तो किसका मिश्रण हो जाएगा, तो ये आपका के ओ एच, के ओ एच और Z N O. के ओ एच का मतलब आपका क्या, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा और जेड एन ओ का मतलब जिंक ऑक्साइड जो है यहाँ पे इसका हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। सी बी की पत्नी है, तो सी जो है वो किसकी, तो बी की पत्नी हो जाएगी यहाँ पे, तो ये पत्नी है तो ये हमने इसको बना लिया, ये तो पति होगा। और उसके बाद ई सी का पुत्र है, तो इसका सी का पुत्र हमारा कौन सा, तो ई हो जाएगा यहाँ पे। इसके बाद क्या, ए बी का जो है भाई है, तो ए जो है वो बी का भाई है यहाँ पे, और डी जो है और डी का पिता है, ठीक है। ए जो है वो किसका, तो डी का पिता है यहाँ पे। और उसके बाद ई का डी से क्या संबंध है, तो ई और डी के आपस में कजन हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर ए। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के माध्यम से वार्षिक रूप में जैवमंडल और लगभग कार्बन स्थिरीकरण जो है वो क्या, तो ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर, चार गुणा दस की पावर तेरह किलोग्राम। तो ये वो क्वेश्चन है जो आपके डायरेक्ट इसी तरह से पूछ लिए जाते हैं, तो इनको आप ध्यान रख सकते हैं। निम्न में से कौन सा जो है सोरोसिस जो आपका कंपोजिट फल का उदाहरण है, तो कौन सा, तो यहाँ पे जो है कौन सा आ जाएगा, कटहल जो है, कटहल जैक फ्रूट जिसको बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। रोहित और अक्षर की उम्र का अंतर कितना, तो 12 वर्ष है और उनकी अनुपात कितना है, तो देखिए तीन अनुपात पांच है और इनका जो फर्क कितना है तो 12 वर्ष का अंतर है, तो 12 यानी कि यहाँ पे अपना कितना है, तो अपना दो का है और इसका कितना 12 का, तो एक की वैल्यू 6 और जो उम्र जो है वो किसकी पूछी गई, अक्षर की, यानी कि यहाँ पे आपका जो है इसको गुणा करना है पांच छह के तीस, तो इसको भी छह से गुणा कर दो ना तीस, ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। इसके बाद पंद्रह व्यक्ति जो है कार्य को तीन दिन में पूरा करते हैं, तो उसी कार्य को दस व्यक्ति जो है, यानी पंद्रह व्यक्ति जो है उस कार्य को तीन दिन में ये यहाँ पे कर ही रखा है। इसके अकॉर्डिंग देखिए, पंद्रह व्यक्ति तीन दिन में उस कार्य को करता है और उसी काम को पूरा करने में एक्स गुणा दस, यानी कि दस व्यक्ति कितने में, तो दस यहाँ पे पांच तीन पंद्रह, पांच दूनी दस, नौ बटा दो, यानी कि चार सही एक बटा दो, ऑप्शन नंबर डी बन जाएगा। अगस्त 2020 में किसका किसे प्रयोग करने के लिए केवाईसी, केवाईसी की फुल फॉर्म अगर पूछ ले तो नो your customer जो है इसकी फुल फॉर्म होती है। और इसका प्रमाणीकरण करने के लिए U I D A I जो है इसको कैरी करने के लिए आपका जो है आधार, तो क्या आ जाएगा इसका राइट आंसर जो है इसका बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यहाँ पे सी डी एस एल जो है राइट आंसर रहेगा। और इसके बाद यहाँ पे जो यू आई डी ए आई जो है इसकी फुल फॉर्म बता देना अगर कमेंट कर सको तो, वरना नेक्स्ट क्लास में भी देख लेंगे। और भीम की जो है आपकी फुल फॉर्म जो है वो क्या आती है, जो भीम यूपीआई जो हम बोलते हैं उसकी जो भीम पेमेंट का जो ऑप्शन होता है उसकी फुल फॉर्म जो है वो क्या होती है। नेक्स्ट, समष्टि अर्थशास्त्र चर जो है निम्न में से कौन सा हो जाएगा, तो कौन सा हो जाएगा इसका right answer option number B, यहाँ पे एग्रीगेट डिमांड जो है राइट आंसर रहेगा, समग्र मांग हो जाएगा। निम्न में से कौन सा जो है जैव विविधता की हानि का सर्व प्रमुख उदाहरण है, तो इसका आपका राइट आंसर कौन सा, आवास हानि और खंडन जो है ऑप्शन नंबर सी। वेकर प्रक्रिया में इथाइन से डैश में उपचयन की प्रक्रिया P D C L two द्वारा जो है उत्प्रेरित होती है, तो ऑप्शन नंबर बी इथेनॉल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Charles Horton Cooley ने अपनी पुस्तक सोशल ऑर्गेनाइजेशन में प्राथमिक समूह जो है शब्द किस वर्ष में जो है आपका गढ़ा था, तो कब, 1909 की बात है ये, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का जो है वो राइट आंसर, यानी कि आपका जो है यहाँ पे वर्ल्ड हिस्ट्री से भी आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं जो आने वाले एग्जाम्स में भी यहाँ पे पूछे जा सकते हैं। सीपीआई जो है कैश पुल इन्फ्लेशन जो है is usually associated with, किससे एसोसिएटेड होता है, तो नॉन मॉनेटरी फैक्टर से, धनेतर कारक जो है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। जटिल मौसम प्रणाली जो हर तीन साल, तीन से सात साल में एक बार आती है, दुनिया के विभिन्न क्षेत्रों में सूखा, बाढ़ और अन्य प्राकृतिक विपदाएं लाती है, तो option number A El Nino जो है राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। अंग्रेजों ने भारत में पहली बार किन तीन उच्च न्यायालयों की जो स्थापना की, तो जो तीन उच्च न्यायालय जो कौन कौन से, तो कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास जो है ये हो जाएंगे ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। कौन सा एक्ट जो था, तो इंडियन हाई कोर्ट एक्ट जो था, एक्ट भी ध्यान रख लेना, इंडियन हाई कोर्ट एक्ट, और ये कब का था हाई कोर्ट एक्ट, तो 1861 का जो है ये एक्ट था, तो इसी के टाइम की बात है। ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर रहेगा। और 1861 में जो भारत का, जो हम कह सकते हैं जो भारत का गवर्नर जो है वो कौन था, तो यहाँ पे या जिसको आपका गवर्नर जनरल बोला जाता है, जिसको वाइसराय बोला जाता था, वो कौन, तो केनिंग बना था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अठारह सौ बासठ के लगभग जो था। निम्न में से कौन सा जो है स्वास्थ्य हेतु, अब स्वास्थ्य का नाम आ गया तो आपको देखते ही पता चल गया डब्ल्यू एच ओ की यहाँ पे बात हो रही है, विश्व स्वास्थ्य संगठन W H O, W H O की स्थापना कब, तो 7 अप्रैल 1948 को जो है यहाँ पे स्थापना हुई, और इसीलिए क्योंकि ये विश्व स्वास्थ्य संगठन की यहाँ पे इसकी स्थापना हुई, इसीलिए 7 अप्रैल को कौन सा स्वास्थ्य दिवस या हेल्थ दिवस जो वो मनाया जाता है, स्वास्थ्य दिवस के रूप में या हेल्थ डे के रूप में मनाया जाता है 7 अप्रैल यहाँ पे। और इसका हेडक्वार्टर तो आप सभी को पता है कहाँ पे, जेनेवा स्विट्जरलैंड में जो है इसका हेडक्वार्टर है। और इसके अध्यक्ष कौन, तो डॉक्टर टेड्रोस जो है इसके अध्यक्ष जो है वो हो जाएंगे। सभी जैव विविधता हॉटस्पॉट को एक साथ रखने में पृथ्वी तल के कितने कितना प्रतिशत जो है आपका क्षेत्र हो जाएगा? एक साथ रखने से पृथ्वी के थल क्षेत्र का कितना प्रतिशत है? तो कितना हो जाएगा यहाँ पे right answer option number C, यहाँ पे दो परसेंट जो है वो हो जाएगा, पच्चीस हॉटस्पॉट। छत्तीस मीटर लंबाई और दो एम एम व्यास वाले तार के जो है पिघलाकर एक गोला बनाया जाता है, गोले की जो है यहाँ पे त्रिज्या जो है वो बतानी है। अब देखिए तांबा जो है यानी कि तार जो है, तार आपके किस फॉर्म में होता है? तो एक सिलेंड्रिकल शेप में जो है वो होता है, सिलेंड्रिकल शेप में। उसके बाद क्या इसको पिघलाया जाता है, यानी कि जब पिघलाने की जब बात आ जाए, पिघलाने की जब बात आएगी तो ध्यान रखना उनकी जो है आपकी वॉल्यूम जो है वो सेम हो जाएगी, आयतन जो है वो आपका सेम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? आयतन यानी कि वॉल्यूम जो है वो आपकी सेम होगी। अब यहाँ पे ये आपका क्या है, ये एक सिलेंड्रिकल है, सिलेंड्रिकल का अगर आपको याद होगा, इसको यहाँ पे एक सेकेंड, इसको यहाँ पे करते हैं, देखिए पाई आर स्क्वायर एच जो है आपका इसका फॉर्मूला होता है, जो कि सिलेंडर की आपकी वॉल्यूम का इज इक्वल टू ये किसके बराबर होगा, तो गोले की जो है आपकी, गोले की जो आपकी वॉल्यूम जो है वो कितनी, तो चार बटा तीन पाई आर स्क्वायर तीन, तो ये इसकी है, यानी कि पाई से पाई हमारा कट जाएगा। अब यहाँ पे आर और एच हमारे पास दे रखा है, तो ये हमारे पास कितनी है, तो आर की वैल्यू हमारी दो एम एम जो है यहाँ पे दे रखी है, दो एम एम दे रखी है, यानी कि इस दो एम एम को हम क्या करेंगे, इसको एक एम एम हो जाएगा, यानी कि अगर हम रेडियस निकालेंगे इसकी, और एक एम एम को हमें क्योंकि सारी चीज सेंटीमीटर में निकालनी है इसलिए पहले से ही सेंटीमीटर में करते हुए चलेंगे। तो इसका आपका कितना, तो आप निकालोगे तो कितना जीरो पॉइंट वन जो है इसका बनेगा, आर स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर कर दो, यानी कि आप यहाँ पे कितने करोगे तो एक बटा सौ आ जाएगा हमारा, यहाँ पे एक बटा सौ आ जाएगा। इंटू में एच हमारा कितना है, तो आपका छत्तीस सौ है, तो छत्तीस सौ है तो यानी कि इसका कितना, तो छत्तीस, छत्तीस मीटर है, तो यानी इसका छत्तीस सौ बना लेंगे आपका सेंटीमीटर में, तो ये कर जाएगा कितना आ जाएगा छत्तीस, यानी कि इसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है छत्तीस है। तो अब आगे यहाँ पे कहते हैं देखिए छत्तीस इज इक्वल टू कितना, चार बटा तीन गुना में आर की तीन, अब चार में छत्तीस हो जाएगा और आर की तीन इज इक्वल टू कितना नौ गुना तीन, यानी कि आर की वैल्यू आपके सामने कितनी, तो तीन आ जाएगी, जो कि राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। रेडियस कितनी, तो तीन आ जाएगी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। अब आगे जितने भी मैथ के क्वेश्चन आएंगे वो हम यहाँ पे स्किप करेंगे, क्योंकि मैथ की अलग से जो सीरीज स्टार्ट करेंगे उसमें करेंगे यहाँ पे, वरना पेपर में काफी टाइम लग जाएगा। राधा की स्कूल का बस जो है इसका आपका राइट आंसर कौन सा, तो देख लेना ऑप्शन नंबर सी जो इसका जो बनेगा दक्षिण यहाँ पे कौन सा, देखते हैं इसका। देखिए राधा की बस जो है उसका स्कूल बस की बस का मुख जो है उत्तर की ओर है, स्कूल बस का मुख जो है उत्तर की ओर है, यानी ऊपर की साइड है। जब वह अपने स्कूल से पहुंच, जब वह स्कूल पे पहुंच यानी वो स्कूल में पहुंच चुकी है और उसकी बस का मुंह उत्तर दिशा की ओर है। राधा ने जब घर से चलना शुरू किया था और शुरू करने के बाद वह दो बार दाएं मुड़ी है और स्कूल पहुंचने से पहले बाएं मुड़ी है, यानी कि ये इसने बोला जब वो स्कूल से चली है, अब हमें रिवर्स चलना है तो रिवर्स चलना है, यानी कि हम उल्टा करेंगे इसका, यानी स्कूल पहुंचने से पहले वह बाएं मुड़ी है तो हम इसको कहां पे, तो दाएं मोड़ देंगे, तो दाएं मोड़ेंगे तो इस साइड मुड़ जाएगी। उसके बाद इस साइड मुड़ गई, उसके बाद क्या है, वह उससे पहले वाले स्टेट में देखिए दो बार दाएँ मुड़ी है, तो दो बार दाएँ मुड़ी है तो इसको दो बार बाएँ मोड़ दो, एक बार ऐसे एक बार ऐसे। अब इसने क्या पूछा है, राधा के घर के सामने जो बस स्टॉप से निकलते समय जो है बस का मुख, यानी कि जब ये इस साइड चली थी तो इसका मुख किस साइड था, तो पश्चिम की साइड था, तो पश्चिम बनेगा इसका, ना कि दक्षिण बनेगा, ऑप्शन नंबर डी। तो ध्यान रखना इस तरह का क्वेश्चन जब भी आए तो ऐसे करना है। डाटा का पहला अस्तित्व जानने के लिए डैश बटन का जो आपका प्रयोग, तो कौन सा, तो आपका फाइंड नेक्स्ट हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। इसके बाद यह संस्कृतियों के विभिन्न समाज और उसके दूसरे के साथ बिना तुलना किए वस्तुनिष्ठ तरीके से विश्लेषण करने की जो है एक अवधारणा है, तो कौन सा कल्चरल आपका जो है सांस्कृतिक हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर। पर्यावरणीय आंत्र विकृति डैश को प्रभावित करती है, तो आपका आंत जो है राइट आंसर आ जाएगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आंत इंटेस्टाइन जिसको बोलते हैं। उसके अलावा यकृत के बारे में आप सभी को पता है the largest gland कौन सी है, तो लार्जेस्ट ग्लैंड आपकी यकृत या लीवर जो है वो हो जाएगी। और दूसरा कौन सा रेस्पिरेशन सिस्टम का तो आप सभी को पता ही है, जो हमारा श्वसन तंत्र जो है या प्रणाली जो है स्प्लीन, स्प्लीन जो इसको क्या बोला जाता है, इसको ब्लड बैंक के रूप में भी इसको जाना जाता है, ब्लड बैंक हो जाएगा, या इसको दूसरा नाम अगर पूछ ले कौन सा, तो आरबीसी का कब्रगाह जो है वो बोला जाता है, कब्रगाह जो है वो बोला जाता है, है ना। आरबीसी की जो है उसकी मृत्यु कहाँ पे होती है, स्प्लीन में जाके होती है, और इसीलिए जो इसको क्या ब्लड बैंक की भी इसको बोला जाता है। इमरजेंसी में जो ब्लड की रिक्वायरमेंट जो है वो यहाँ से पूरी की जा सकती है, स्प्लीन, ब्लड बैंक और आरबीसी का कब्रगाह। एस पी डब्ल्यू एल जो है इसके यहाँ पे फुल फॉर्म जो है पूछी गई है, तो ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। देश में डिजिटल भुगतान को जो है प्रभावित, प्रभावित करने के लिए निम्न में से किस समिति का जो आपका गठन किया गया था, कौन सा, तो नंदन नीलेकणी समिति जो है ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपके सामने की भूकंप की तीव्रता जो है किससे मापी जाती है। अब क्वेश्चन में देखिए, क्वेश्चन में आपके सामने क्या दे दिया, एक तो सिस्मोग्राफ दे दिया, एक रिएक्टर स्केल दे दिया, दोनों के दोनों आपके भूकंप से जुड़े हुए हैं। अब दोनों में डिफरेंस जो है वो क्या है, तो देखिए सिस्मोग्राफ जो है वो आपका क्या हो जाएगा, एक इंस्ट्रूमेंट है जो आपका डिटेक्ट करता है, इंस्ट्रूमेंट जो क्या करता है डिटेक्ट और जो करता है डिटेक्ट और जो करता है रिकॉर्ड या करना या डिटेक्ट करना, ये काम होता है इस इंस्ट्रूमेंट का जो है सिस्मोग्राफ। संबंध किससे, तो ये भी इसका अर्थक्वेक या भूकंप से संबंध हो जाएगा सिस्मोग्राफ का। दूसरा रिएक्टर स्केल जो देर का है, अब रिएक्टर स्केल आपका क्या, तो जो न्यूमेरिकल वैल्यू जो है कितना भूकंप आया, कितना भूकंप आया, न्यूमेरिकल वैल्यू जो है वो, या मैग्नीट्यूड जिसको हम बोलते हैं, मैग्नीट्यूड यानी कि जो क्वेश्चन में इसने पूछ रखा है the magnitude of earthquake, यानी तीव्रता जो किससे, तो रिएक्टर स्केल से जो है वो मापी जाएगी। और भूकंप का पता लगाने के लिए किसका, तो सिस्मोग्राफ का यूज किया जाता है। तो ये दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं होना। यहाँ पे मैग्नीट्यूड की बात की गई है तो रिएक्टर स्केल जो है ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है वो हो जाएगा। और बैरोग्राफ किसके काम आता है कमेंट करना है यहाँ पे। उसके बाद हरियाणा में आईसीएआर जो है इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट, इसका क्षेत्रीय केंद्र जो वो कहाँ पे है, रीजनल सेंटर कहाँ पे हो जाएगा? तो इसका रीजनल सेंटर करनाल में होगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। और वैसे अगर पूछ ले रीजनल सेंटर तो इसका जो कहाँ पे वो करनाल में हो जाएगा, जो कि कब 1923 में जो इसको बनाया गया। और बाकी इसका नॉर्मल अगर सेंटर पूछ ले, ये तो रीजनल है, और जो आपका इसका सेंटर जो कहाँ पे तो न्यू दिल्ली में इसका सेंटर हो जाएगा। एक विद्युत आयरन यानी जो इलेक्ट्रिक आयरन जो इलेक्ट्रिक हीटर हम कह सकते हैं, उसमें किसका जो है कौन सी तार का, तो नाइक्रोम की तार जो है उसका यूज किया जाता है। ये तो काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, option number B. Mail merge dash में जो है प्रयोग में एक सामूहिक मेल में जो है पते बनाने के लिए use in mail merge dash is use to create address for group mailing. Group mailing में जो आपका किसका, तो ऑप्शन नंबर बी लेबल का यूज किया जाता है, बी ऑप्शन राइट आंसर। उसके बाद दी गई श्रृंखला में लुप्त पद बता रहे हैं, तो यहाँ पे पांच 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 तो अस्सी आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी आसान सा क्वेश्चन था। एक्सेल में कई प्रकार जो होते हैं जो प्रयोगकर्ता को मानकों के, यानी Excel as a number of function, computer का क्वेश्चन है वो अच्छे से कवर कर लेना, क्योंकि यहाँ से आपको सेम क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। That allow the user to evaluate value and make decision based on the result of evaluation, these function are known as, ये फंक्शन आपके कौन से, तो लॉजिकल फंक्शन हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका यहाँ पे राइट आंसर। वर्ष 1990 में अपनी स्वतंत्रता को घोषणा करने वाले 15 सोवियत गणराज्यों में पहला कौन सा था, तो पहला कौन सा, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे लिथुआनिया जो है राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से कौन सा पॉलीसैकेराइड पौधों के द्वारा जो आपका बनाया जाता है, तो स्टार्च हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय उत्तर दक्षिण परिवहन गलियारा INSTC जो है यहाँ पे international north south transport corridor, ये आपको किसको किससे लिंक करता है, तो ये आपको मुंबई से मास्को को लिंक करता है, ऑप्शन नंबर डी इसका मास्को जो कि कहाँ पे रशिया में, तो ये आपका लिंक करता है ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। लंबाई पूछ ले कितना, तो बहत्तर सौ किलोमीटर जो है इसकी लंबाई, ऑप्शन नंबर डी बनेगा। स्लाइड और प्रवणता बनावट पैटर्न यानी कि जो आपका ग्रेडियंट टेक्सचर पैटर्न और पिक्चर इफेक्ट जो है देता है स्लाइड में, तो आपका कौन सा, तो फिल इफेक्ट आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। उसके बाद power of high court to confirm sentence यानी कि आपका जो सीआरपीसी से जुड़ा धारा से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है, सजा की पुष्टि और दोष सिद्धि को रद्द करने की उच्च न्यायालय की शक्ति जो है वो किसमें निहित हो जाएगी, तो ऑप्शन नंबर ए सीआरपीसी की धारा तीन सौ चौसठ में ऑप्शन नंबर ए जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर है। उसके बाद लोकसभा में निर्वाचित सदस्यों की अधिकतम संख्या, लोकसभा की बात करते हैं तो लोकसभा का आर्टिकल कौन सा है, तो इंपॉर्टेंट है आर्टिकल इक्यासी में जो है किसका लोकसभा का वर्णन है। भाई प्रेजेंट टाइम में कौन सी, तो सत्तरवीं लोकसभा जो है वो चल रही है और सत्तरवीं लोकसभा के स्पीकर जो है वो कौन है, तो ओम बिरला जो है वो स्पीकर है। कौन है, ओम बिरला जो है वो भी प्रेजेंट टाइम में सत्तरवीं लोकसभा के आपके अध्यक्ष जो है स्पीकर रहेंगे। तो ये आपके कौन से लोकसभा में कितने, तो पांच सौ तैंतालीस जो है राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे जो रहेगा। तंत्रिका ऊतक की जो आपकी मूल इकाई जो है वो कौन सी, तो तंत्रिका की आपको पता है जो नर्वस की, नर्वस की न्यूरॉन हो जाएगी ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे।
भारत का वर्तमान में W H O W H O के प्रतिनिधित्व जो कौन है तो कौन हो जाएंगे? डॉक्टर रॉड्रिको एच ओफ्रिन जो है ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का वो राइट आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो हो जाएगा ये वाला। उसके बाद ला पाल्मा द्वीप जो है जहां 50 वर्ष में पहली बार कम्ब्रे वीजा ज्वालामुखी फटा है, निम्न में से किस देश का हिस्सा जो है वो हो जाएगा? तो कहाँ का? स्पेन का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो इसका राइट आंसर। बुल फाइटिंग जो है यहाँ का जो नेशनल जो स्पोर्ट्स हम कह सकते हैं यहाँ पे खेल जो है हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ला पाल्मा द्वीप जो है कहाँ पे जो पहली बार कम्ब्रे वीजा ज्वालामुखी फटा है, तो ये तो हो गया आपका स्पेन का ऑप्शन नंबर बी बनेगा। भारत का अगर पूछ ले भारत का कौन सा, तो एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा, तो बेरन द्वीप पे जो है आपका बेरन द्वीप में एकमात्र आपका सक्रिय ज्वालामुखी है जो कि कहाँ पे, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जो पड़ेगा एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी। उसके बाद ए जो है आपका बी से बड़ा है, तो ए आपका किससे, तो बी से बड़ा है, और उसके बाद परंतु सी से छोटा है, और उसके बाद क्या सी डी से छोटा है, तो ये डी से छोटा है, ई आपका सबसे बड़ा हो जाएगा जो कि पूछा गया ऑप्शन नंबर डी। जूमिंग खेती जो है पद्धति कहां पर अपनाई जाती है, तो भारत हो जाएगा राइट आंसर। ये क्वेश्चन पहले भी पूछा गया आपका, जूमिंग खेती या जिसको और आपका क्या बोलते हैं इसको आपका शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो है इसको बोला जाता है, या जिसको आपका स्लेश एंड बर्न जो है, स्लेश एंड बर्न जो है, स्लेश एंड बर्न जहां पे एक बार जो काटा जाता है उसके बाद वहां पे खेती करने के बाद जलाया जाता है, वो चीज है। तो आपका स्लेश एंड बर्न और शिफ्टिंग कल्टीवेशन जो अपनी भारत में, ऑप्शन नंबर बी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। उसके बाद आपको ये वाला क्वेश्चन सोल्व करना है, जोड़ घटा तो कर ही लोगे, कर देना राइट आंसर ऑप्शन नंबर 63 का। पुलिस की एक पदानु पदानुक्रमीय संरचना होती है जिसमें संगठन के दोनों छोर पर एक तो पुलिस कांस्टेबल होता है, दूसरी ओर कौन, तो DGP director general of police. अभी प्रेजेंट टाइम में कौन, तो पी के अग्रवाल जो है अपने हरियाणा के पी के अग्रवाल, प्रशांत कुमार अग्रवाल जो है डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस हो जाएंगे। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा सबसे बड़ा देश जो है कौन सा है, तो सबसे पहला देश कौन सा है, तो सबसे पहला बड़ा रशिया जो है पहले नंबर पे है, दूसरे पे कनाडा है, और भारत की अगर बात कर ले तो कौन से सातवां नंबर जो है वो रहेगा क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग। जनसंख्या के अकॉर्डिंग पहला चीन का है और दूसरा भारत का, लेकिन क्षेत्रफल के अकॉर्डिंग सातवां नंबर जो है वो रहेगा। इसके बाद एच जे एम क्यू आपके सामने ये दिया गया है और इसमें आपका जो है नेक्स्ट जो है यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कौन सा ये आठ है, उसके बाद ये आपका दस है, उसके बाद ये तेरह नंबर पे है, उसके बाद क्यू सत्रह पे, वी आपका अब कितना हो जाएगा, वी आपका हो जाएगा बी यू वी, यानी कि आपका बाईस पे हो जाएगा बिल्कुल। बी आपका कितने पे, दो, दो पे, उसके बाद आई नौ पे, क्यू सत्रह पे। अब यहाँ पे देखिए कितने का फर्क है, तो सबसे पहले दो का, फिर तीन का, फिर आपका चार का, फिर पांच का, अब यहाँ पे छह का, फिर सात का, फिर आठ का, उसके बाद कितने का, नौ का डिफरेंस आएगा, यानी सत्रह और नौ कितना बनेगा, छब्बीस, यानी कि बात हो रही है जेड की। अब जेड देखने के बाद एक चीज समझ आ गई होगी, एच बड़ा है जे छोटा है, फिर छोटे से बड़ा, फिर बड़े से छोटा, फिर छोटे से बड़ा, बड़े से छोटा आएगा, जेड बड़ा आएगा बी ऑप्शन राइट आंसर। वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र के स्थायी, भारत के स्थायी प्रतिनिधि और राजदूत जो है वो कौन हो जाएंगे? तो ऑप्शन नंबर डी बनेगा इसका, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो उपरोक्त में से कोई नहीं तो हो गया, लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में है कौन? तो वो है T S Krishna, T S Tirumurti, Krishnamurti नहीं त्रिमूर्ति। तो ये अभी प्रेजेंट टाइम में जो है संयुक्त राष्ट्र के भारत के स्थायी प्रतिनिधि और राजदूत रहेंगे। ऑप्शन नंबर डी बनेगा इसका राइट आंसर। मत्स्य महाजनपद की राजधानी, तो आपको पता प्राचीन काल में जो आपके कितने, तो कुल 16 जो है वो महाजनपद हुआ करते थे, 16 महाजनपद। और इनमें जो है आपका एक था कौन सा, मत्स्य महाजनपद, और इसकी राजधानी जो है पूछी गई है तो कौन सी, तो विराट नगर जो है राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। इसके अलावा जो आपकी वाराणसी जो दी गई, वाराणसी ये किसकी राजधानी थी, तो ये काशी जनपद की जो है आपकी राजधानी थी यहाँ पे वाराणसी। और जो कौन सी यहाँ पे कौशाम्बी जो दे रखी है ये किसकी, तो ये वत्स जनपद की जो है ये आपकी राजधानी थी। मथुरा जो दे रखी है आपकी किसकी, तो सूरसेन जो है, सूरसेन इस आपके जनपद की आपकी जो है राजधानी थी मथुरा। तो राइट आंसर मत्स्य का पूछा गया Viratnagar, right answer option number C. Biogas जो है डैश गैस उत्पन्न नहीं करती, तो कौन सी है, नाइट्रोजन नहीं करती, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नाइट्रोजन से क्वेश्चन पूछा गया था सबसे ज्यादा मात्रा में अभी वायुमंडल में कौन, तो नाइट्रोजन जो है वो रहेगी। राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड जो है इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया, ये एग्जाम में क्वेश्चन सब इंस्पेक्टर के पेपर में क्वेश्चन पूछा गया था और दोबारा से कांस्टेबल के पेपर में यहाँ पे क्वेश्चन पूछ लिया। मेजर ध्यानचंद अवार्ड जो है राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर। इसके बाद जांचकर्ता के द्वारा स्वयं एकत्रित आंकड़े यानी data collective by the investigator himself, तो इसका जो है राइट आंसर कौन सा, तो प्राइमरी डाटा आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। Dash is a way of showing the main memory of computer system to appear effective larger than it really. तो आपका इसका कौन सा, तो वर्चुअल मेमोरी जो है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे कंप्यूटर सिस्टम मुख्य मेमोरी को दर्शाने का एक तरीका है। हाँ, ये क्वेश्चन आपका सेम रिपीट में आया, अगर आपने कंप्यूटर की क्लास देखी है तो पहले आपका डिटो क्वेश्चन आया था। वर्चुअल मेमोरी यानी कि जो आपकी वास्तविकता में जो है आपकी जो हम कह सकते हैं मुख्य मेमोरी को दर्शाने का तरीका जो वास्तविक से प्रभावी रूप से बड़े दिखे, तो ये आपका वर्चुअल मेमोरी है और ये दोबारा से रिपीट में क्वेश्चन है ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर। तो इसीलिए कहता हूँ आपके दोबारा से सारे के सारे पेपर आप अच्छे से कवर कर ले और वहां से आपको जरूर एग्जाम में कम से कम कह सकते हैं दो से तीन क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलेंगे। और सारे के सारे पीडीएफ अगर मैं बताऊं तो आपको लगभग सेवेंटी एट्टी पेपर के जो अभी एट्टी के आसपास पेपर हो चुके हैं अभी HSSC के 2021 में, तो वो सारे के सारे पेपर की पीडीएफ आपको मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, Ours Education के नाम से जाकर टेलीग्राम चैनल सर्च करें, वहां पे आपको सारी की सारी पीडीएफ मिलेगी। तो जो जो पीडीएफ चाहिए उसके बारे में आप बता सकते हैं। एक दुकानदार एक पुस्तक को मुद्रित मूल्य पर 10% की छूट पर बेचने पर 12% का जो है लाभ अर्जित करता है पुस्तक के क्रय मूल्य। अब इसमें क्या है, यहाँ पे छूट दी है यानी 10 में से 100 घटा दो कितना 90, और लाभ दिया है 112 तो घटाओगे कितना 45 और 56 जो है राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। बाकी डिटेल में मैथ और रीजनिंग की क्लास में करेंगे। एक प्रोग्राम है या प्रोग्राम का भाग है जो सुप्त रहता है जब तक कि प्रोग्राम लॉजिक का एक विशिष्ट भाग सक्रिय नहीं कर देता। तो इसका राइट आंसर जो है कौन सा, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो लॉजिक बॉम्ब जो दे रखा है ऑप्शन नंबर सी बनेगा।
एक स्कूल में पढ़ने वाले छात्रों की कुल संख्या दस हजार तीन सौ छियानवे है, तो इनका जो है ये रेशियो दिया गया है, तो राइट आंसर जो बन जाएगा इसका बनेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपको एक कंप्यूटर की प्रस्तुति फाइल को देखने में लगता है जिसमें पावर पॉइंट इंस्टॉल होता है। Allow you to view the presentation file on a computer that does not have the PowerPoint install. तो इसका आपका कौन सा, तो पैकेज फॉर सीडी, सीडी आपका कॉम्पैक्ट डिस्क है, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर है। लोकसभा विधानसभा में निर्वाचित प्रतिनिधित्वों का कार्यकाल कितना होता है, तो लोकसभा विधानसभा का कितना, तो यहाँ पे पांच साल जो है वो आपका कार्यकाल होता है, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर। लेकिन अगर ये पूछ ले कि छह साल कब किया गया, तो आपका जो आपका बयालीसवां संविधान संशोधन जो हुआ था 1976 में, इसके अंतर्गत क्या, तो पांच से छह साल जो है वो इसका कार्यकाल किया गया था, लेकिन आपका लोकसभा और विधानसभा का। लेकिन जब चौवालीसवां संविधान संशोधन 1978 जो हुआ था, इसमें जो आपका छह से लेकर पांच साल दोबारा से इसका वापिस कर दिया गया था। तो कितना आपका पांच साल जो है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। पक्षी विज्ञान जो है वो आपका यानी बर्ड का, अब यहाँ पे ये नहीं पढ़ना आपको, ये चीज पढ़नी है क्योंकि एग्जाम में ये चीज आई जाती है जो एचसीएस के एग्जाम में पूछी गई थी, अगर आपको याद होगा एचसीएस के एग्जाम में भी डायरेक्ट ये चीज पूछी जा सकती है, तो ये इंपॉर्टेंट होगी। अब यहाँ पे बर्ड का है, आपको पक्षी विज्ञान से तो पता लग गया हिंदी में पक्षी है, लेकिन यहाँ पे ऑर्निथोलॉजी भी यहाँ पे दिया जा सकता था। तो बर्ड की स्टडी को ऑर्निथोलॉजी, कार्डियो, कार्डियो का मतलब आपका हार्ट से आता है, शायद देखते ही समझ आ गया, तो हार्ट ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। हार्ट का स्पेशलिस्ट जो है उसको कार्डियोलॉजिस्ट बोलते हैं, हार्ट की स्टडी को कार्डियोलॉजी बोलते हैं। ब्रेन की अगर हम बात करें तो ब्रेन की स्टडी को आपको क्या, तो आपका न्यूरोलॉजी जो है वो आपकी ब्रेन की स्टडी को बोला जाता है। और अगर ये पूछ ले उसका स्पेशलिस्ट तो न्यूरोलॉजिस्ट वो हो जाएगा। बोन का ओस्टियोलॉजी जो है, ओस्टियोलॉजी जो आपकी बोन की स्टडी हो जाएगी, हड्डियों का अध्ययन जिसको बोलते हैं। बुनियादी रूप से एक व्यक्ति द्वारा कुछ विशेष विषय, घटनाओं, विवरण, व्यक्तिगत विचार, अन्य खबरों पर जो है एक वेबसाइट के प्रकार का जो है आपका हिस्सा है। तो कौन सा, ब्लॉग। ब्लॉग के बारे में आपने सुना ही होगा, ऑप्शन नंबर सी इसका जो है वो राइट आंसर है। ब्लॉग जो आपका लिखा जाता है, ब्लॉग के बारे में जो आपका लिखा जाता है, जो रिटर्न के बारे में जो वेबसाइट पे लिखा जाता है वो आपका ब्लॉग है। वीलॉग अगर पूछ ले तो वीलॉग का मतलब आपका वीडियो जो होता है, जो व्लॉग आप देखते हो वो वीलॉग, और व्लॉग जो है, बी लॉग जो है वो आपका जो वेबसाइट पर जो चीजें लिखी जाती है, जो आप वेबसाइट देखते हो वो एक तरह का ब्लॉग भी जिसको हम बोल सकते हैं। कैमरे के सामने मिस्टर एक्स है, बाएं बैठे हैं, और पंक्ति के केंद्र में जो है, यानी कि जो आपके सामने यहाँ पे पर्सन बैठे हैं, ये कैमरे की साइड मुंह है, जो सेंटर में है इसके बाएं ओर जो है वो बैठा है यहाँ पे मिस्टर एक्स। उसके बाद क्या है, मिस्टर पी और mister M, mister P mister M Z के जो है वो आपके दाएं, यानी पी जो है वो जेड के दाएं हैं यहाँ पे, और आर जो है पी के दाएं हैं, यानी कि यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे जेड आ जाएगा, और इसके आपके जो है दाएं कोण यहाँ पे पी बैठा है, और इसके आपके क्या आर जो है पी के दाएं है, तो इसके दाएं आपका कौन सा, तो यहाँ पे पी आ जाएगा। अब ये सेंटर में बैठा है, इसने पहले बता दिया, तो यहाँ पे आपका कौन सा, तो वाई बनेगा, तो पंक्ति के केंद्र में, ओके, क्योंकि इसने बताया था एक्स जो है वो सेंटर में बैठा है, उसके पास में बैठा है, तो इसके अकॉर्डिंग ये सेंटर हो गया। अब सेंटर में आपका कौन सा, तो जेड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो सी है वो बन जाएगा।
निपटान प्रक्रिया के दौरान अंतरण निधियों को डैश घंटों के आपका कितना, तो यहाँ पे आपका जो रहेगा वो रहेगा 24 से 48 घंटे, ऑप्शन नंबर बी बनेगा इसका जो है वो राइट आंसर। इसके बाद भा जो भाविना बेन पटेल जो है ये आपका किस खेल से संबंधित है, तो टेबल टेनिस से, ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। यदि 27 जनवरी उन्नीस सौ छियानवे जो है एक शनिवार है तो 15 अक्टूबर उन्नीस सौ छियानवे को कौन सा सप्ताह जो है वो हुआ। अब यहाँ पे 27 है, जनवरी का कोड अगर आपको याद होगा, मैंने आपको बताया था एक सौ चौवालीस जीरो पच्चीस जीरो छत्तीस एक सौ छियालीस, ये तो था आपका नॉर्मल ईयर का। अगर लीप ईयर की बात करें तो आपके स्टार्टिंग के दो है, इनमें से एक एक घटा दो, जीरो तीन, उसके बाद आपका सेम जो है वो चलेगा। अब यहाँ पे ये वाला हो गया हमारा जीरो तीन चार, यहाँ पे चार आएगा, तो ये तो हो गया हमारा कोड। अब इसके बाद 27 जनवरी है तो 27 प्लस में जनवरी का कोड आपका कितना, तो जीरो है तो जीरो कर देंगे, डिवाइड में सात करेंगे। और यहाँ पे 15 अक्टूबर है तो अक्टूबर के अकॉर्डिंग देखोगे तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर का कितना एक है, तो पंद्रह प्लस में एक कितना, यहाँ पे सोलह जो है बटे में सात हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सत्ताईस को आप करोगे तो कितना यहाँ पे माइनस एक बचेगा, या हम कह सकते हैं छह रिमाइंडर है। और यहाँ पे कितना, यहाँ पे आपका दो रिमाइंडर बचा, यानी कि छह के बाद जीरो आएगा, उसके बाद एक आएगा, उसके बाद दो, यानी कि अगर छह को आपका शनिवार है तो यहाँ पे संडे हो जाएगा, यहाँ पे आपका मंडे और दो को कौन सा ट्यूसडे जो है वो आ जाएगा, जो कि रहेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। बाकी कैलेंडर को आराम से क्वेश्चन जो है एग्जाम्पल लेकर हम कवर करेंगे। एक तरंग जो है y is equal to zero point four cos आपके सामने दर्शाया गया है, तरंग की आवृत्ति जो है यहाँ पे वो क्या हो जाएगी, ऑप्शन नंबर ए बनेगा इसका। पांच संख्याओं का औसत जो है दो सौ इक्यासी है, पहली दो संख्याओं का औसत दो सौ अस्सी है, अंतिम दो का आपका एक सौ अठहत्तर है, यानी कि पांच का आपका दो सौ इक्यासी है, गुणा कर लो जितना बनेगा, उसके बाद दो का आपका दो सौ अस्सी यानी आपका कितना पांच सौ साठ हो जाएगा, और एक सौ अठहत्तर को दो से कर लो सत्रह दूनी चौंतीस और आठ दूनी सोलह एक, लगभग आपका तीन सौ आपका सत्तावन के आसपास जो है आपका ये बनेगा शायद। तो इनको जो आप जोड़ लो और उसके बाद इसमें से माइनस कर दो, जो बनेगा राइट आंसर वो बनेगा ऑप्शन नंबर ए। यहाँ पे निद्रा रोग जो है वो आपका किससे संबंधित है, तो निद्रा रोग आपका किससे, तो ट्रिपेसोमा जो है राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी। जब एक घन को रंगा जाता है तो न्यूनतम काट लगाते हुए, अब ये वाला क्वेश्चन जो कितनी बार एग्जाम में क्वेश्चन आ गया, और इसमें क्या है, इसमें आपका डायरेक्ट जो फॉर्मूला लगेगा। अब इसने क्या पूछा गया है, एक फलक, यानी कि मैंने आपको बताया था तीन फेस जो है वो उसके लिए आपका क्या होगा, दो फेस के लिए, एक फेस के लिए। अब यहाँ पे एक का दे रखा है तो एक का आपका फॉर्मूला जो है वो होता है छह इंटू एन माइनस में दो का स्केयर। एन आपका कितना है तो सात सौ उनतीस जो इसका आपका कितना तो नौ बनेगा इसका, तो नौ में से दो गया कितना सात का स्केयर कितना उनचास गुणा छह जो कि बनेगा छह नहीं में चौवन पांच और छह चौके चौबीस और पांच उनतीस। Right answer option number C जो है वो बनेगा। उसके बाद निम्न में से कौन सा जो है United Nation Human Right Council का जो है एक सदस्य नहीं है, तो कौन है यूएसए, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे।
बाकी यहाँ पे चाइना जो है वो भी इसका है और पाकिस्तान, फ्रांस, तो ये ध्यान रख लेना। इसके अलावा अगर और कुछ अगर आपको ध्यान रखना हो, जैसे मैक्सिको है, नेपाल है, आपका जो यूके है, यूनाइटेड किंगडम है, उज्बेकिस्तान है, ये सारे के सारे आपके जो है मेंबर जो है वो हो जाएंगे। टोटल कितने, तो टोटल पंद्रह जो है इसके मेंबर जो है वो हो जाएंगे। तो ऑप्शन नंबर बनेगा ए यहाँ पे। इसके बाद निम्न में से ब्रोमीन जो है, ब्रोमीन का आपका जो है यहाँ पे ये जो है वर्ड दिया गया है और इसी के अकॉर्डिंग आपका रेडिकल जो दिया गया है इसका आपका जो है यहाँ पे कौन सा जो है वो लॉजिक बनेगा। तो इसके अकॉर्डिंग आप देखोगे, देखिए बी आपके सामने दिया गया, इसको हम यहाँ पे लिखते हैं, देखिए B R O M I N E आपके सामने, उसके बाद आर टी सी और उसके बाद कौन सा आर एच पी जे आपके सामने जो है वो दे रखा है। यानी कि आपका बिल्कुल सेंटर वाला जो है ये आपके आमने सामने जो है वो हो जाएगा, यानी कि एम आपका कितने पे तेरह पे, आर आपका अठारह पे, इसमें आपका प्लस पांच कर दिया तो इसी के अकॉर्डिंग आप आई जो है आपके सामने दे रखा है, तो इसका आपका कितना आई नौ पे है, नौ और पांच कितना तो आपका चौदह यानी कि सबसे सेंटर में आपका एन आएगा, तो यहाँ पे भी एन है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, तो ये तो आपका कट गया। उसके बाद स्टार्टिंग में ये आपका बी है तो यहाँ पे आपका कितना तो प्लस एक कर दिया यहाँ पे, उसके बाद आर के बाद एस टी तो प्लस दो कर दिया, उसके बाद यहाँ पे प्लस में तीन कर दिया, तो सेम आपका यहाँ पे हो जाएगा आर के बाद एस हो जाएगा, यानी कि एस होगा तो आपका ये बनेगा या तो ये बनेगा, तो ये भी आपका कट गया। उसके बाद क्या ए बी सी, तो आपका जी आपका ये हो गया, यानी कि अब हमें देखना है लास्ट वाले में, तो लास्ट वाले में आप देखोगे तो आपका कौन सा, तो आई के बाद जे है तो आपका सेम सी के बाद डी होगा लास्ट में, और उसके बाद ए बी सी यानी एन ओ पी, तो ए बी सी होगा, तो आपका कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो इस क्वेश्चन का यहाँ पे वो जो है राइट आंसर। नेक्स्ट आपके सामने कि रवीश ने सैमसंग मोबाइल का विज्ञापन देखा, उसे मंगवाने का आदेश दिया है और उसने 21 दिनों में जो है आपका सुपुर्द किया है जब उसे ऑनलाइन देखने देखा था, और यानी कि जब उसने ऑनलाइन देखा था उसके 21 दिन बाद जो उसे डिलीवर हो गया और उसने मोबाइल प्राप्त करने यानी जब उसको डिलीवर हुआ उससे 10 दिन पहले जो उसने ऑर्डर किया था, तो उसको जो है जिस दिन सोमवार था जिस दिन उसने ऑर्डर किया था, तो रवीश ने सप्ताह के किस दिन विज्ञापन देखा था। अब यहाँ पे देखिए इसने क्या देखा है, सारी चीजें जो है आज जो है मान लिया आज जो है उसने यहाँ पे आज के दिन की बात कर लेते हैं, आज जो है उसके बाद जब वो यहाँ पे डिलीवरी जो है वो आ चुकी है, आज से 21 दिन पहले यानी कि उसने क्या है उसने 21 दिनों में जो है आपका यानी 21 दिन के जब उसने ऑनलाइन देखा, यानी कि ये मान लेते हैं इसने 21 दिन पहले जो है आपका देखा था और 21 दिन पहले और आज जो है उसके पास पहुंच गया है। अब उसने क्या है मोबाइल प्राप्त करने से 10 दिन पहले यानी आज से 10 दिन पहले जो उसने मंगाया था, तो ये इसने दे रखा है, तो बिल्कुल यहाँ पे 10 दिन पहले। अब उसके बाद इसने क्या कह रखा है कि इस दिन आपका कौन सा, तो इस दिन आपका जो है कौन सा, तो सोमवार था, तो इसने यहाँ पे दे रखा है इस दिन सोमवार था। अब यहाँ पे अगर आपका सोमवार है यानी कि इससे पहले की अगर हम बात करेंगे आठ दिन और ऐड कर दो, यानी कि अठारहवें दिन जो है, अठारहवें दिन आपका कौन सा, तो अठारहवें दिन भी आपका सोमवार होगा। उसके बाद क्या है उन्नीस, बीस और इक्कीस, यानी कि सोमवार के बाद मंगलवार, बुधवार और वीरवार, जो कि राइट आंसर जो है इसका कौन सा, तो वीरवार या गुरुवार हम कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर ए जो है वो बन जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो हिंदी और इंग्लिश जो है वो बनती है। और पीडीएफ जो है मैंने आपको बताया एग्जाम से पहले सारी की सारी पीडीएफ अच्छे से कवर कर ले, बाकी डिटेल में सॉल्यूशन हम यहाँ पे कर लेंगे। और लेकिन अगर पहले आपको करना है तो पहले भी कर सकते हैं। बाकी अगर किसी भी क्लास में कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट करके आप बताएं और उसी तरह की क्लासेज आपकी शुरू कर दी जाएगी। कौन से सब्जेक्ट की, कौन से टॉपिक की जो है क्लास चाहिए, वाइस चांसलर के ऊपर क्लास आ जाएगी कल तक जो है, कल तक आपकी क्लास आ जाएगी, जिसके अंदर सारी यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कवर करेंगे विद यूनिवर्सिटी जो आपकी आपकी कब बनी थी, कहाँ पे है, तो ये सारी की सारी एक एक करके बात करेंगे। देखिए आपको फिल इन the blanks बताना है, the slew seven eight dash below, तो ऑप्शन नंबर सी बनेगा इसका यहाँ पे ए। और उसके बाद कॉनकॉर्ड जो है इसका देर है तो इसका आपका कौन सा डिस्कॉर्ड हो जाएगा, जो कि यहाँ पे एंटोनियम जो पूछा गया है। इसके बाद next the sun dash by day and moon by night, तो आपका कौन सा साइंस आ जाएगा, इसका राइट आंसर जो रहेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे साइंस जो रहेगा। इसके बाद next to bury the hatchet जो दे रखा है, तो इसका मतलब आपका क्या होता है, इसका मतलब आपका कुल्हाड़ी होता है, इसका मतलब आपका क्या गाड़ना होता है, यानी कि एक तरह से हम कह सकते हैं झगड़ा खत्म करना जो है इसका मतलब बनता है। तो इसके अकॉर्डिंग टू मेक पीस जो है वो बन जाएगा, और दूसरा झगड़ा खत्म करना बस यही बनता है, इसका ऑप्शन नंबर ए बनेगा, शांति जो है वो बनाए रखना। उसके बाद लैम्प्स के आगे क्या आ जाएगा, लैम्प्स के आगे तो इसका जो है वो राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन नंबर ए, यहाँ पे ब्लीट जो है ऑप्शन नंबर ए बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट हिंदी के जो क्वेश्चन है, हिंदी के आपके सेम रिपीट में क्वेश्चन है, अगर आप पीछे के पेपर जाके देखोगे ये क्वेश्चन आपका आया था पहले भी, ऑप्शन भी आपके सेम थे, क्योंकि मुझे याद है मैंने ऑप्शन भी आपको बताए थे कि जिन शब्दों का एक ही अर्थ होता है उसको आपका एकार्थी कहा जाता है, जिसके अनेक अर्थ होते हैं उसको आपका अनेकार्थी कहा जाता है। और जो आपके कह सकते हैं जुन का हम कह सकते हैं एक जैसे वर्ड जिनका आपका जो है पर्यायवाची यानी कि जो समान अर्थ जो है वो आपके निकालते हैं, काफी सारे वर्ड होते हैं जिन सभी का आपका समान अर्थ होता है वो आपके पर्यायवाची शब्द होते हैं। तो ये तीनों के बारे में मैंने आपको बताया था, इसीलिए याद है सेम ऑप्शन के साथ सेम क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। विशेषण की ये भी आया था, आप जाकर चेक करोगे एक बार हिंदी के क्वेश्चन आपके रिपीट। विशेषण की किस अवस्था में किसी वस्तु, व्यक्ति अथवा स्थिति को विशेषता बताने के सामान्य कथन में विशेषण शब्द अपने मूल रूप के प्रयोग होते हैं। मूल रूप, मूलावस्था, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया डैश शब्द के अंतर्गत आते हैं, तो किसके अंतर्गत आते हैं, तो ये विकारी के अंतर्गत आते हैं, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। जिज्ञासा शब्द जो है रिपीट में क्वेश्चन दोबारा से, जिज्ञासा शब्द का अर्थ है तो कौन सा, जानने की इच्छा जो है, ऑप्शन नंबर बी जो इस क्वेश्चन का वो राइट आंसर। उसके बाद जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य तथा एक ही विधेय होता है उन्हें आपका कौन सा जो है वो बोला जाता है, तो कौन सा सरल वाक्य बोला जाएगा, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे वो राइट आंसर। तो इस वीडियो में इतना ही, हंड्रेड क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। बाकी जैसे कि मैंने आपको बताया मैथ और रीजनिंग की जो है हम अलग से क्लास स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम डिटेल में हर रोज क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्योंकि मैथ और रीजनिंग का सेम जो है वो पैटर्न यहाँ पे पूछा गया है और उनको अच्छे तरीके से किस वे में हम क्वेश्चन कर सकते हैं, कौन कौन से लॉजिक लगा सकते हैं। बाकी मेन जो है हमारा मोटिव जो है, अगर आपने पीछे के भी क्लास देखी होगी तो मेन जो है पर्पज जो वो रहता है कि क्वेश्चन को आप एलिमिनेट करो, किस तरह से करोगे, चाहे वो रीजनिंग का क्वेश्चन है चाहे मैथ का क्वेश्चन है, क्वेश्चन के ऑप्शन को एलिमिनेट करो, तब हमारे लिए जो है क्वेश्चन सोल्व करना वो आसान हो जाता है, क्योंकि हमारे पास चॉइस ही कम हो जाती है। जैसे अगर हमने ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए दो, तो उसके बाद हमारे पास दो ही ऑप्शन बचे, उसी के अकॉर्डिंग चॉइस लगा के भी क्वेश्चन कर सकते हैं। तो काफी आसान मेथड से और ईजी अप्रोच के साथ क्वेश्चन करना सीखेंगे मैथ और रीजनिंग का। और बाकी किसी भी सब्जेक्ट में कोई भी दिक्कत हो कमेंट करके बताना कि हाँ इस सब्जेक्ट में दिक्कत है। और ये पेपर का सॉल्यूशन जो है इसको क्लास को अगर आप शेयर करोगे, सपोर्ट करोगे, तभी जो इस क्लास को कंटिन्यू कर पाएंगे। अगर क्लास अच्छी नहीं लगती तो, तो भी बता दें, ताकि जो है मैं इसकी जगह पे और क्लास स्टार्ट कर सके। और इस क्लास में इतना ही। पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में या Ours Education के नाम से जाकर आप सर्च कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।